मेरे इमोशंस की कुछ पड़ी ही नहीं है क्या?
ड्राइवर सिम्हा का एड्रेस और फोन नंबर।
अब ये सिम्हा कौन है?
वामसी का ड्राइवर।
सर मैं ही ड्राइवर सिम्हा हूँ।
चल पुलिस स्टेशन।
क्यों साहब?
पिछले हफ्ते दारू पी के भीमली रोड पर एक बुढ़े को ठोक दिया था, याद है? तूने क्या सोचा कार रिपेयर करके पुलिस को चकमा दे देगा? वामसी ने तेरी सारी पोल खोल दी है। चल।
साहब आप ये क्या बात कर रहे हैं, मैंने तो 2 महीने पहले ही वमसी सेठ का काम छोड़ दिया और मैं दारू पीता तक नहीं।
तो फिर वो एक्सीडेंट किसने किया?
तता पापा पापा साफ साफ बोल।
साहब वमसी सेठ के साथ एक मैडम थी जिनको मैंने कई बार देखा है, शायद वो चला रही होंगी।
कौन है वो मैडम? उसे जानता है?
नहीं जानता साहब।
पक्का आलिया ही होगी।
तेरे पास वामसी का नंबर है ना?
है साहब।
जरा देना।
98490।
12396।
इसमें भी एक ही नंबर है। वमसी के नंबर से इस एक नंबर पर कई बार इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स हुए हैं।
जरा मुझे वो नंबर बताना।
9100 666300।
9100 666300 300।
666300 कॉल।
चुका सर, ये तो वही नंबर है जो मरने वाले बूढ़े के कॉल लॉग से मिला था।
बोलो। हाँ तो क्या?
मतलब वमसी उस बूढ़े और इस नंबर के बीच जरूर कोई गहरा कनेक्शन है।
बेटा अनु।
जी आंटी।
तुम काम से वाइजैग गई हो, तुम्हारी माँ ने बताया।
हाँ आंटी, मैंने TV5 join कर लिया। कहिए ना।
कल्याण एक हफ्ते से वाइजैग में है और मेरा फोन तक नहीं उठा रहा वो।
मैं उसे कब का भुला चुकी हूँ आंटी। मुझे उसके बारे में कोई बात नहीं करनी, प्लीज। बाय।
बादशाह भाई, good to go. Happy anniversary, Mr. and Mrs. Kishore.
Thank you Kalyan.
Enjoy your food. And by the way, ma'am, you look beautiful.
Thank you Kalyan.
You're welcome.
कौन कहेगा कि ये देख नहीं सकता है ना?
Thank you.
Sir, एक सेल्फी ले सकती हूँ?
Sure.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Kalyan, आज की बम्पर कमाई 1,52,000।
वाह, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए।
करेक्ट।
तो आज पूरे स्टाफ को let's give 10% bonus.
Thanks boss.
You are welcome.
ये निकम्मे सैलरी के लायक भी नहीं है, इन्हें बोनस दोगे?
अंकल
10% ही क्यों, पूरा का पूरा इन्हें दे दे, दे दे।
आपने इब्राहिम लिंकन का नाम सुना है?
उनका नहीं, जॉन इब्राहिम का सुना है, एक्टर कम बॉडीगार्ड।
क्या नॉलेज है आपकी। पता है उन्होंने क्या कहा था?
अब यह मत कहना कि इनको बोनस देने का आइडिया उनका था।
नहीं अंकल, सक्सेस अकेले इंसान की नहीं होती, सबका प्रोग्रेस ही असली सक्सेस होता है।
बॉलीवुड का हीरो है, सही बात ही बोलेगा। ठीक है, दे दो बोनस, मजे करो, enjoy.
Thank you uncle. Enjoy guys.
Sorry, we are closed.
इसे हमेशा के लिए बंद कर दो। I am Jhansi from civic office GHMC। हमें कंप्लेंट मिली है यहाँ अनहाइजीनिक खाना सर्व किया जा रहा है। यहाँ आने वाले कस्टमर्स बीमार पड़ रहे हैं। हमें रेस्टोरेंट सीज करना पड़ेगा। Close this stinking restaurant.
Restaurant में कुछ स्टिंक तो हो रहा है, but I think that's your perfume.
Hello, mind your words. France से मंगवाया है।
France में चाइनीज माल भी मिलता है। तुम एक्टिंग में बिल्कुल जीरो। झांसी भी कोई नाम होता है?
इडियट, तुम्हें पता कैसे चल जाता है?
आवाज बदलना काफी नहीं है, पहले तुम अपना ये हॉरिबल परफ्यूम बदलो।
Thanks for the advice.
Welcome.
By the way, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है।
तुमने अपनी मैगजीन में मुझ पर आर्टिकल लिखा है।
अब ये कैसे पता चला तुम्हें?
उस दिन तुमने मुझसे कुछ स्टूपिड सवाल पूछे थे ना, मैं तभी समझ गया।
तुमसे जीतना इम्पॉसिबल है। <laughs> गेस करो क्या लिखा होगा इसमें?
मेरी तारीफ होगी, वैसे कुकिंग की भी तारीफ होगी। ठीक है चलो पढ़कर सुना दो।
कल्याण एक नामचीन मास्टर शेफ, 15 साल की उम्र में उन्होंने आंखें खोई पर अपना कॉन्फिडेंस नहीं। वो ऐसा खाना बनाते हैं मानो उनके हाथों में जादू हो। और
Anu, just stop it.
पढ़ने दो ना
जरा, वो मैगजीन साइड में रखना, फिर कभी आराम से बता देना।
ठीक है।
तुम मुझे बेस्ट फ्रेंड हूं इसलिए प्रमोट कर रही हो या बेस्ट शेफ हूं इसीलिए तारीफ की है?
मेरा बेस्ट फ्रेंड बेस्ट शेफ है तो मैं क्या करूं?
ट्रू।
कल्याण, चाबियां पकड़ो।
अब हाँ अंकल,
Good night boss.
Bye boss.
Thank you uncle.
Good night.
Bye uncle. Good night.
Bye guys.
Bye guys. तो हम भी चले?
अनु।
ओ हाँ, सॉरी। रात देर अकेले बैठना, गिटार बजाना, पैदल घर जाना, तुम्हें अच्छा लगता है ना?
यस,
तो फिर ठीक है, मैं चलती हूँ। Good night.
Bye
bye.
एक पेग।
अरे बस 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 डार्लिंग, और मत पिलाओ। रोज अगर इस तरह पीता रहा तो एक दिन लीवर फैलते फैलते फट जाएगा।
क्या कहते हो जी, कभी साइंस में पढ़ा नहीं?
हाँ?
ये कोलेस्ट्रॉल कम करता है, टॉनिक है ये।
वो कैसे?
18 साल पुरानी सिंगल मॉल्ट।
हाँ।
डॉक्टरों का भरोसा नहीं करना।
ऐसा क्या?
सब बिके हैं। आप पटियाला पैग पियो।
क्या बात। अब लाइफ सेट है।
हाय अनु।
हाय अनु।
Hi aunty.
पापा को भेज दो, हम तीन दोस्त मिलके रंग जमाएंगे।
सबको बेवड़ा बनाएगी।
मैं बता दूंगी। Good night.
Good night बेटा।
Good नाइट।
एक बात बताओ, ये अनु तुम्हें कैसी लगती है?
अब उसे भी बेवड़ी बनाओगी क्या?
उसके लिए नहीं पूछा।
तो फिर?
अगर वो हमारे घर की बहू बन जाए।
दुनिया के कोई भी माँ बाप अपनी बेटी की शादी एक अंधे से क्यों करेंगे?
बकवास बंद करो। मेरे बेटे में क्या कमी है? हीरा है हीरा। तुम कल शाम को विनय को बुलाओ, वैसे भी कल तक हिताची आ जाएगी।
फेसबुक फ्रेंड है,
जापान का लोकल ब्रांड है।
धन्य है देवी जी आपकी रिसर्च, पर अभी रिश्ते की बात मत करो, सारी पी हुई उतर जाएगी।
होश में रहेगा तो उल्टे पैर दौड़ेगा, थोड़ी चढ़ जाए तो मैं पूछूंगी। तुम्हें भी तो ऐसे ही फंसाया था।
तो ये आइडियाज तुम्हें शराब पीने के बाद ही आते हैं।
ये तो बॉयफ्रेंड ने सिखाया था।
क्या? 20 और ये 21 और 22 और ये हुआ 23। बस हो गया, आज का कोटा खत्म।
कौन सा कोटा? ड्राई फ्रूट्स का?
ड्राई फ्रूट्स नहीं, पुशअप्स।
पापा, ड्रामा कम और एक्सरसाइज ज्यादा कीजिए।
हाँ, पता चल ही गया।
मुझे बुद्धू बना सकते हो, अपने बेटे को नहीं। ये लो juice.
Thank you mom.
क्या
पूछो
तो पूछो।
पापा, मॉम कुछ इशारे कर रही हैं।
पकड़े गए।
घुमा फिरा के बात नहीं करूंगी, डायरेक्ट पॉइंट पर आती हूँ। तुम्हारी शादी की बात है।
यही बात थी।
मैं शादी के लिए तैयार हूँ।
लाइफ सेट है, ये राजी हो गया।
सुना है आलिया का ब्रेकअप हो गया है रणबीर से, इसलिए आप दोनों आज ही बात पक्की कर लीजिए। आंख बंद करके शादी कर लूंगा। Love is blind.
हम अनु से टांका भिड़ा रहे और इसकी सुई आलिया पर अटकी है।
आज कह रहा है आलिया भट्ट चाहिए, कल पूजा भट्ट की डिमांड करेगा। सीनियर भट्ट आके हम दोनों को भुट्टे की तरह सेक देगा।
मेरी बोतल नहीं खुलेगी।
बेड़ा गर्क।
Tell me the vitals. Okay, PSC clearance के लिए एनेस्थेसियोलॉजिस्ट से बात करो। I will be there in half an hour. Okay, yeah. Good morning.
Good morning daddy.
Good morning doctor साहिबा।
Good morning.
Breakfast में क्या है?
डोसा।
डोसा।
तुमने फिर से कल्याण के बारे में ही लिखा है?
हाँ लिखा है, उसकी आत्मकथा भी लिखूंगी। आपको कोई प्रॉब्लम है?
अब तुम दोनों बच्चे नहीं रहे जो ऐसी हरकतें करोगी। अपनी लिमिट्स तय करना सीखो।
माँ, I love कल्याण और मैं उसी से शादी करने वाली हूँ। Is that clear?
उसकी कमी जानते हुए भी शादी करनी है?
माना वो देख नहीं सकता, पर मुझे यकीन है वो मेरा अच्छे से ख्याल रखेगा। डैड, शादी के लिए उसके पेरेंट्स के साथ आप बात करेंगे या फिर मैं खुद करूं? You decide.
आपका तो मौन व्रत है जो चुप रहे।
अरे I am proud of our बच्ची।
प्राउड हो किस बात पे?
कल्याण को हम तब से जानते हैं जब से वो बच्चा था। He is a nice guy. Blind होते हुए भी अपना वजूद बनाया, सक्सेसफुली रेस्टोरेंट चला रहा है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अनु कल्याण को पसंद करती है। और क्या चाहिए हमें?
ये कोरियन शराब कमाल है।
कोरियन नहीं है जी, जापानीज।
तो? ओके, जापानीज है। अरे नहीं भाभी, कल ऑपरेशन करना है प्लीज।
क्या भाई साहब, ऑपरेशन तो रोज होते हैं, शाम खराब मत कीजिए, एक इम्पोर्टेंट बात है।
कौन सी बात बताइए।
बोलो ना।
बात यह है कि हम सोच रहे थे कि इस साल कल्याण की शादी कर दें।
हाँ?
वैसे आए दिन उसके इंटरव्यूज अखबार में, मैगजीन्स में छपते रहते हैं। एक दिन भी ऐसा नहीं गया जब उसके लिए रिश्ता ना आया हो। सही कहा ना?
चुप रहो जी, एक चढ़ाई नहीं कि सारा सिस्टम डाउन हो गया, कुछ भी बके जा रहे हैं। सच ये है, हमने बेटे के लिए कोई रिश्ता नहीं ढूंढा। अब आप दोनों सालों से फ्रेंड्स रहे हैं, ठीक वैसे ही अन्नू और कल्याण बचपन से फ्रेंड्स हैं। सोचा आपसे पूछ ले क्यों ना इनकी शादी करवा दे।
मैं भी यही कहना चाहता था।
हाँ ना, कुछ तो कहिए भाई साहब।
यही बात इतनी देर से मैं सोच रहा था कि आपसे कहूं तो कैसे कहूं। आपने तो मेरा काम कर दिया। अनु अपना डिसीजन सुना चुकी है, वो कह चुकी है कि वो फेरे लेगी तो सिर्फ कल्याण के साथ।
शुक्र है।
मुझे और मेरी बीवी को इस रिश्ते से बिल्कुल ऐतराज नहीं है।
<laughs> ऐसे मौके पर एक पटियाला पैग तो बनता ही है।
बिल्कुल।
क्यों नहीं, आपके पैसों की ही है।
मेरा भी बनाओ।
हाँ, चीयर्स
फंस गए भाई साहब।
समधी जी।
समधी जी।
Sorry, we are closed.
Actually वो मुझे खाना नहीं चाहिए। फुटपाथ पर एक बुजुर्ग मिले हैं और उन्हें भूख लगी है, तो मुझे उनके लिए खाना चाहिए था प्लीज़।
ओह,
अब आसपास के रेस्टोरेंट्स बंद हो गए हैं। मैंने यहाँ लाइट जलती देखी तो सोचा शायद यहाँ मिल जाए।
बस एक सेकंड, मैं अभी आया।
ओके।
आप बैठिए ना। Excuse me,
अब I am really sorry, आप देख नहीं सकते और मैंने आपको परेशान किया।
I am also sorry.
वो किस लिए?
आप लड़की हैं, इतनी रात को आपको यहां आना पड़ा।
मेरा लड़की होना अफसोस की बात कैसे है?
तो मेरे ब्लाइंड होने पर अफसोस किस लिए?
<laughs> तो उस सॉरी के लिए भी sorry.
That's okay.
Excuse me, अगर आप उस बुजुर्ग को अपने हाथ से खाना देंगे तो उसे और भी अच्छा लगेगा।
Just give me a minute. Restaurant close करके आता हूँ।
ओके, ये लीजिए,
हाँ,
इस तरफ लीजिए दादू खाना। ये इन्होंने खुद बनाया है खास आपके लिए।
भगवान भला करे।
चलता हूँ दादू।
खुश रहो बेटा।
अब मुझे जाना होगा।
ओह,
Thanks a lot.
Thanks तो मुझे कहना चाहिए। आपकी वजह से जो खुशी मिली वो रेस्टोरेंट में नहीं मिलती।
<laughs> किसी को खुशी देने की खुशी ही अलग होती है। I am vanilla. मैं पास ही के एक मॉल में सेल्स गर्ल का काम करती हूँ।
ओह, I am कल्याण और मैं एक शेफ हूँ। Cooking, cutting, serving.
कोई बात नहीं।
वेट, आपने अभी हाथ बढ़ाया था?
नो it's okay, कोई बात नहीं।
I am so sorry once again.
Vanilla, please to meet you.
Kalyan.
क्या मैं आपको कहीं ड्रॉप कर दूँ?
No thanks, ये पूरा एरिया अच्छी तरह जानता हूँ, चला जाऊंगा।
Good night.
Good night.
Bye Kalyan.
Bye.
Sir sir, आगे रास्ता बंद है।
हाँ, अब are you sure?
हाँ सर।
ओके.
सर क्या आप शेफ कल्याण हैं?
हाँ वही हूँ।
मैगजीन में आपकी फोटो देखी थी सर। एक सेल्फी ले सकता हूं please?
Sure,
Thank you sir. ए आ जाओ आ जाओ, सब आ जाओ।
चलो चलो, बुला रहा है।
Thank you sir.
Thank you sir.
you are welcome.
Sir एक मिनट, अपना बैग देंगे?
हाँ, क्यों?
सेल्फी में तो ऐतराज नहीं किया, बैग देने में ऐतराज क्यों? ये रोड हमने ब्लॉक किया है, बैग दे और चलता बन।
इसे कमाने में 20 लोगों का पसीना बहा है, ऐसे कैसे दे दूं?
हम 10 लोग हैं, सबका एक भी हाथ पड़ा ना तो बिखर जाएगा। हंस क्यों रहा है बे?
नहीं बस तुम 10 नहीं 7 हो।
ए, बैग छीन लो।
भाई ये अंदर नहीं है भाई। भाई मैं तो निकल रहा हूँ यहाँ से। चल।
Sorry bro.
भाई इसको तो दिखता है।
चल भागते हैं।
भाई बहुत जोर से लगी है।
Siri, call 108।
तुम्हें वो बैग उन्हें दे देना चाहिए था। हीरोगिरी दिखाने की क्या जरूरत थी? गुंडे थे वो।
अरे तुम्हें पुलिस कंप्लेंट लिखवानी चाहिए थी।
उनके पास जाने से कुछ नहीं होता। अच्छा हुआ नासपीटों की धुलाई की।
हाँ, आपका बेटा तो जैकी चैन है।
क्यों, इसकी हाइट कम है क्या? और ये अपनी कमाई क्यों लौटवाए? ये एक बार देगा तो उनकी आदत पड़ जाएगी। और सुन, इसमें तेरी भी गलती है।
एग्जैक्टली।
उन्हें पीटने के बाद तूने एम्बुलेंस क्यों बुलवाई? उन्हें मारकर शमशान पहुंचाना था।
क्या हिंसावादी माँ है।
आंटी प्लीज, ये बच गया है ना इसलिए आप इतने डायलॉग मार रही हैं।
तुम क्या ताली बजाए जा रहे हो?
प्लीज इसे और बढ़ावा मत दीजिए।
Hi Vanilla,
आपको कैसे पता चला कि मैं आई हूँ?
your perfume rose, right?
ओह वाह।
I am ready.
I am really sorry.
अब किस लिए?
कल मैं तुम्हें पे करना भूल गई थी तो आज मैं इसीलिए आई हूँ।
तुम कुछ ज्यादा ही सेल्फिश हो।
वो कैसे?
ऑब्वियसली अच्छे कर्मों के फल अकेली खाना चाहती हो, मुझसे शेयर नहीं करोगी क्या?
ऐसी कोई बात नहीं है।
क्या हम ऐसे फूड पैकेट्स और लोगों में बांट सकते हैं?
हाँ ज़रूर बांट सकते हैं, आखिर ये एक पुण्य का काम ही तो है। दादू, ये आपके लिए।
हाँ? तो आज से हम पार्टनर्स।
पार्टनर्स?
पुण्य कमाने में पार्टनर्स। क्यों, तुमने सोचा मैं तुम्हें रेस्टोरेंट में पार्टनरशिप दे रहा हूँ? <laughs>
Okay done.
Done?
हाँ।
Thank you.
Uncle से बात की लेकिन उन्होंने शादी के लिए हाँ कह दी है। <laughs>
Thanks dad.
किसी से शादी प्यार के लिए करनी चाहिए, दया के लिए नहीं। अनु को मुझसे सिंपैथी है, प्यार नहीं। मॉम।
तुम्हारी सोशल सर्विस आज खत्म नहीं हुई बेटा?
पापा, मेरे पापा हैं मिस्टर तिलक, प्रिंटिंग प्रेस में प्रूफ रीडर हैं।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते बेटा। एक बात बताओ।
हाँ अंकल।
इसका पागलपन कहीं तुम पे भी तो नहीं चढ़ गया?
ये पागलपन अगर सब पर चढ़ जाए तो कोई भूखा नहीं सोएगा।
ये तो होना ही था। ठीक है, मुझे प्रेस जाने में लेट हो रहा है।
हाँ।
बेटा तुम अपना ख्याल रखना।
Are you okay? जरा देख कर चलो। Thank you.
क्यों रे, तेरे घर पे ताला क्यों है? तेरा बाप फोन नहीं उठाता। मैडम का गुस्सा पता है ना, 2 दिन में पैसा नहीं लौटाया तो,
तो क्या कर लेगा तू? धमकी दे रहा है?
तुम रुक जाओ कल्याण, मैं आपके पैसे लौटा दूंगी। इस वक्त प्लीज यहाँ से जाइए आप लोग।
कौन है ये लोग?
फोन करना।
ये कौन थे ये लोग?
वो पापा के लिए आए थे, तुम चलो।
Okay, bye, good night.
Vanilla, तुमसे कुछ कहना था मुझे।
हाँ बोलो ना।
कैसे कहूँ? क्या तुम कल रात रेस्टोरेंट आओगी?
हाँ।
Bye Vennela.
Bye.
Good night boss. Good night guys.
Good night boss.
Good night.
Anu calling. Anu calling. Anu calling.
Hi Vennela,
Hi,
happy Valentine's Day.
thank you.
वो कैसे कहूँ पता ही नहीं, लेकिन जो दिल में है वो कहना भी तो चाहिए। जब तुम पास होती हो अपनी हर कमी भूल जाता हूँ। इनफैक्ट तुम्हारे साथ बिताया हर पल makes my life more colourful. Sorry, मैं चाहता हूं अपनी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊं। अब अगर तुम्हें भी ऐसा लगे तो। वेनेला, मैंने कुछ गलत कहा क्या? Vanilla, I am sorry. देखो इस बात को भूल जाओ, we can be friends.
Kalyan, actually
हाँ,
मैं यहाँ तुम्हें गुड बाय कहने आई थी। कल सुबह हम लोग ये शहर छोड़कर हमेशा के लिए जा रहे हैं।
लेकिन क्यों वेनेला? वेनेला, क्या तुम ठीक हो? क्या हुआ है?
सब बताती हूँ। पापा का हार्ट ऑपरेशन करने के लिए हमने किसी से 20 लाख रुपए लिए थे। पिछले 2 साल से हम लोग जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अब तक उसका इंटरेस्ट भी नहीं चुका पाए। हमें नहीं पता था कि वो लोग गुंडे हैं।
वो हम लोगों को कई बार धमका चुके हैं और कहते हैं कि हमने अगर कल तक पैसे नहीं दिए तो वो लोग मुझे किडनैप करके ले जाएंगे। अब हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन ये है कि मैं अपनी जान ही दे दूं, और दूसरा कि हम ये शहर छोड़कर चले जाएं।
ये क्या?
मैं तुम्हें किसी भी तरह के धोखे में नहीं रखना चाहती थी, इसीलिए तुम्हें ये बताने आई थी। I am sorry Kalyan, bye.
तुम्हें कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है वनेला। तुम्हारा लोन मैं चुकाऊंगा।
No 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 Kalyan, मैं जानती हूँ जब मैं तुम्हारे साथ होती हूँ तो मैं सारी प्रॉब्लम्स भूल जाती हूँ। वो पल मेरे लिए बहुत खास होते हैं, लेकिन मैं तुम्हें अपनी प्रॉब्लम्स में इन्वॉल्व नहीं कर सकती कल्याण, नहीं।
अरे प्लीज वनेला, हम पार्टनर्स हैं ना, सिर्फ पुण्य कमाने में नहीं, अपनी प्रॉब्लम्स भी शेयर करनी चाहिए।
No no, this is wrong, no.
Vanilla, मेरी बात सुनो, इसे एक लोन समझो, जब पैसे आए लौटा देना, ओके? हाँ? हाँ। क्या तुम्हारे लिए मैं इतना भी नहीं कर सकता? अंकल से कहना घबराए नहीं, हम कल ही लोन चुका देंगे।
Thank you so much Kalyan,
Good night Vanilla.
good night.
उसके शरीर पे कई फ्रैक्चर्स थे, सर्जरीज करनी पड़ी। Overall his condition is very stable. और हाँ, हमने जब इनिशियल टेस्ट्स किए तो हमने देखा कल्याण के रेटिनाज लाइट को रिस्पॉन्ड कर रहे थे। आई सर्जरी करें तो उसकी आई साइट लौटने की 50-50% चांसेस, ऐसा आई सर्जन ने कहा है। अगर आप एग्री करें तो I think we should take a chance.
उसकी आंखों की रोशनी आ जाए उससे अच्छा क्या होगा।
Exactly.
Please go ahead.
भाभी।
क्यों तुलसी?
सेडेटिव्स बहुत स्ट्रांग है, कल्याण को होश में आने में थोड़ा वक्त लगेगा।
आंटी, आंटी प्लीज अपने आप को संभालिए।
अब हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन ये है कि मैं अपनी जान ही दे दूं और दूसरा कि हम ये शहर छोड़कर चले जाएं।
तुम्हें कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा वेनेला।
कल्याण,
मैं हूं ना, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
कल्याण
सब ठीक हो जाएगा Vennela.
बेटा।
Kalyan, can you hear me? Doctor, check the vitals. Relax.
ये कुछ कहना चाह रहा है।
थोड़ी देर बाहर वेट कीजिए।
Give me that.
Please.
Sister, come on fast. It's okay, Kalyan.
Vanilla.
Injection मुझे दो।
Relax, relax.
आ जाइए। कल्याण।
मॉम।
बेटा, अब कैसे?
मुझे हुआ क्या है मॉम?
तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था और तुम्हारा ऑपरेशन करना पड़ा बेटा।
क्या एक्सीडेंट?
हाँ।
मैं कब से हूँ यहाँ?
3 हफ्ते हो गए।
3 हफ्ते?
हाँ।
मॉम प्लीज अंकल को फोन करके बुला लो।
मैं यही हूँ।
हाँ।
हाँ।
कोई वेनेला नाम की लड़की आई थी।
वेनेला इस नाम का तो कोई नहीं आया।
वेनेला कौन है?
मैंने उसकी हेल्प करने का प्रॉमिस किया था। और मैं, अंकल क्या कोई बुजुर्ग आदमी आया था?
नहीं बेटा, कोई नहीं आया था।
मॉम मेरा फोन दो। पापा मुझे कॉल करना है।
बेटा
शांत हो जाओ कल्याण।
सुनो, आज शाम को तुम्हारी पट्टियां खोलेंगे, डॉक्टर ने कहा है तब तक तुम आराम करो।
कल्याण, मैं पट्टियां निकाल रहा हूँ, स्ट्रेन मत लेना। बस 2 मिनट और।
तुम्हें बस थोड़ा सा दर्द होगा, बट it's normal, okay? अब धीरे धीरे अपनी आंखें खोलो, स्लोली स्लोली। हाँ हाँ हाँ, it's okay, it's okay Kalyan.
सब बहुत ब्राइट है doctor.
That's normal, nothing to worry, okay? मेरा हाथ दिख रहा है? कितनी उंगलियां हैं?
Four fingers.
Good good good. और अब? हाँ, Super.
Two doctor. Mom.
बेटा, मेरा बेटा
कल्याण,
बहुत दर्द हो रहा है पापा।
तुझे सब कुछ दिख रहा है ना? वो अनु है।
Anu,
Hi,
you look great.
Thank you.
Kalyan, मैं तुम्हारा अंकल। हाँ,
विनय अंकल.
पहले कुछ हफ्ते बहुत केयरफुल रहना होगा। तेज रोशनी या बाहर जाने पर डार्क ग्लासेस हमेशा पहन के रखना।
Sure doctor.
समझ गए?
संभल कर।
Thank you.
आराम से बेटा।
हमारा घर।
Siri, call Vanilla.
Calling Vanilla.
ये नंबर अस्थायी रूप से स्थगित कर दिया गया है।
Welcome back.
Thanks uncle.
आ जाओ।
Welcome boss.
बैठ जाओ, आराम करो तुम।
ये नंबर।
दद्दू, कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ बेटा।
मेरे साथ एक लड़की आती थी, याद है?
हाँ।
क्या वो फिर से आई थी?
नहीं बेटा, दोबारा नहीं आई।
मैं पास ही के एक मॉल में सेल्स गर्ल का काम करती हूँ।
क्या यहाँ वनेला नाम की कोई लड़की काम करती है?
इस नाम से यहाँ कोई नहीं है।
पूरी रात तुम कहाँ गायब थे बेटा? क्या भूल गए कि तुम्हारा
मैं रेस्टोरेंट में ही सो गया, बहुत थक गया था।
तुमने हमारे फोन का जवाब भी नहीं दिया। पता है हमें कितना टेंशन हो रहा था। तुम्हारी मां ने रात से कुछ खाया भी नहीं, बस रोए जा रही है।
मॉम, मॉम, आप रो क्यों रही हैं?
बेटा दुख देगा तो माँ रोएगी ही ना। हमें इग्नोर करने लगे हो। पता नहीं कितने दिन हो गए, तुम पागलों की तरह उस लड़की को ढूंढ रहे हो। कब खत्म होगी ये तलाश? कितनी और रातें रो रो कर गुजारनी पड़ेंगी बेटा।
माँ प्लीज आप रोइए मत, प्लीज मॉम। क्या चाहती हैं मुझसे आप?
यही कि तुम अनु से शादी कर लो। हाँ, यही चाहती हूँ मैं। तुम देख नहीं सकते थे तब भी वो तुमसे शादी करना चाहती थी। जरा सोचो वो तुमसे किस हद तक प्यार करती है। सच में अपने माँ बाप को जीवन भर खुश देखना चाहते हो तो तुम्हें अनु से शादी करनी होगी। हाँ कह दो बेटा।
ठीक है मॉम, आप रोइए मत, उसी से शादी करूंगा।
मुझे पूरा विश्वास था तू हाँ ही कहेगा, अपनी माँ का दिल नहीं तोड़ेगा। मैं तेरे पापा को बताकर आती हूँ। हाँ?
पेरेंट्स के प्रेशर से या फिर मेरी फीलिंग्स की वजह से इस शादी के लिए हाँ मत कहो। मैं तुम्हारी चॉइस बनना चाहती थी, मुझे अपनी मजबूरी मत बनाओ।
हाँ, Anu, let's get married Anu.
कल कल्याण के एंगेजमेंट पे मिलेंगे।
ओके ठीक है अंकल।
ठीक है, चलता हूं मैं।
Good night.
Good night.
Bye guys.
पे पहुंच जाना सब।
Good night. Bye bye. Sorry we are closed.
बेटा, तुम्हें दिखाई देने लगा?
आप कौन हैं?
मैं वेनिला का पिता हूं बेटा।
अंकल, आप कहाँ थे? वेनिला कहाँ है? वो ठीक तो है ना?
उस दिन हमने तुम्हारा बहुत इंतजार किया बेटा, मगर तुम आए ही नहीं। लोन देने वाले गैंगस्टर ने हमें धमकी दी थी।
क्या?
और हम ये शहर छोड़कर भाग गए थे। इतने दिनों तक हम न जाने कहां कहां नहीं भटके। एक दिन उन्होंने हमें तिरुपति में आकर ढूंढ ही लिया। मुझे बेरहमी से मारा और वेनिला को मुझसे छीन कर ले गए बेटा।
अब कल तक मैंने अगर उन्हें 25 लाख रुपए नहीं दिए तो वो मेरी बेटी को मार डालेंगे, मार डालेंगे उसे। बेटा मेरी बेटी को बचा लो, मेरी बेटी को बचा लो बेटा, मेरी बेटी को बचा लो।
अरे आप घबराइए मत, वेनिला को कुछ नहीं होगा, मैं बचाऊंगा उसे।
लेकिन लेकिन कैसे बचाओगे?
मैं पैसे दूंगा उन्हें, उन्हें पैसे देकर वनीला को छुड़ा लेंगे। कल फिल्म नगर के आंध्रा बैंक के पास आ जाइए, हम कुछ कर लेंगे।
शुक्रिया बेटा।
इस वक्त कहाँ जा रहा है बेटा?
हाँ मॉम, थोड़ा काम है, कुछ देर में आ जाऊंगा।
12 बजे तक आ जाना, मुहूर्त है।
जानता हूं मॉम, मैं आ जाऊंगा।
ठीक है,
ये कहाँ जा रहा है?
फिल्म नगर जाओ।
जल्दी लौट आएगा।
अंकल, उनसे बात हुई?
हाँ, उन्हें फोन किया है।
ठीक है, उनसे कहिए हम आ रहे हैं।
हाँ हेलो, पैसों का इंतजाम हो गया है, अब बताओ कहाँ आना है?
अंकल आप घबराइए मत, हम वनीला को छुड़ा लेंगे। सुनो, जरा जल्दी चलाना।
हाँ पहुंच गए हैं, बस ट्रैफिक में थोड़ा टाइम लग गया था।
आइए अंकल।
मेरी बच्ची, मेरी बच्ची, छोड़ दो उसे, छोड़ दो।
ए बुड्ढे, आगे बताना, खड़ा रह। पैसा लाया है?
हाँ जितने कहे थे।
ये कौन है?
ये हमारा भगवान है जिसने पैसे दिए हैं।
ए, होशियारी दिखाई तो भेजा उड़ा दूंगा। बैठ।
रुको, मैं पैसे लेकर आया हूं, उसे कुछ मत करना।
ए, पैसे चेक कर।
पूरे भाई।
बंदूक देखकर तेरी अकल ठिकाने आई ना?
Boss, police. भाई, ये पुलिस लेकर आए हैं।
पुलिस बुला के होशियारी दिखा रहा है।
यकीन मानो हमने नहीं बुलाया।
तो ये कैसे आए? हमें बेवकूफ समझता है? मामा बना रहा है।
देखो यकीन मानो हमने पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया है।
आगे नहीं आना।
अरे क्या?
ए, चलना। ए, पुलिस को बताया तो इसे खलास कर दूंगा, इसके टुकड़े करके तेरे को पार्सल कर दूंगा। चल। क्या है
भाई पीछे से चलते हैं, आगे पुलिस है।
ठीक है। ए, जल्दी निकलो सब। ठीक है भाई।
और वेनेला को मुझसे छीन कर ले गए बेटा।
अंकल,
कहां चले गए थे? तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने पर है ना?
मेरी बात सुनिए। कल वेनेला के पापा मेरे रेस्टोरेंट में आए थे और
अपनी माँ को धोखा दिया तूने।
ऐसा नहीं है।
इसमें कल्याण की कोई गलती नहीं है, गलती मेरी ही थी। उस दिन हॉस्पिटल में होश आते ही जब इसने वेनेला का नाम लिया, मुझे समझ जाना चाहिए था। सब मेरी ही गलती है। मैं तुम्हारी मजबूरी हूँ बस, चॉइस नहीं हूँ, ये तुमने प्रूव कर दिया। Thanks. सब खत्म हो गया। It's over.
Sorry uncle.
हाँ।
सनसनीखेज विजयवाड़ा केस में अब तक कोई भी सुराग हाथ नहीं लगा है।
मॉम, मेरी बात।
ए, पुलिस को बताया तो इसे खलास कर दूंगा।
कस्टमर ने कहा कि इसमें थोड़ा नमक कम है।
अब तू मुझे खाना बनाना सिखाएगा?
नहीं बॉस।
किसने बोला? उनको बोल निकल जाए यहां से, ना उनकी जरूरत है ना तेरी। Get out.
बेटा ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? रेस्टोरेंट कैसे बंद कर सकते हैं?
मैं समझ गया हूं अंकल, अब ये मेरे बस की बात नहीं। अपने साथ आपकी लाइफ स्पॉइल नहीं करूंगा। एक हफ्ते के अंदर सबकी सैलरी डिपॉजिट हो जाएगी।
कल्याण, मेरी बात सुनो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा।
हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, चले जाइए यहां से। Thank you.
Vizag के भीमली रोड पर कल रात हुए एक्सीडेंट में फोटो में दिखाए गए ये व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। आईडी कार्ड या कोई फोन बरामद ना होने की वजह से इनकी पहचान नहीं हो पाई है। वाइजैग पुलिस स्टेशन के सीआई जनता से गुजारिश करते हैं कि इनके रिश्तेदार इन्हें केजी हॉस्पिटल से आकर ले जाएं। इस महीने हाईवे पर होने वाला ये तीसरा।
बस 2 मिनट में आता हूं।
Okay sir.
इतनी रात को कहां जा रहे हो?
पापा, अर्जेंट काम से मुझे वाइजैग जाना है।
ऐसी भी क्या बात है, बताओ क्या हुआ?
मैं बाद में बताऊंगा।
अरे रुको तुलसी, कल्याण, कल्याण रुको।
चलो।
क्यों शोर मचा रहे हो जी?
कल्याण अचानक वाइजैग चला गया।
वहां क्या काम आ गया?
जिस आदमी की हैदराबाद में 2 हफ्ते पहले मौत हो चुकी है, उसका आज वाइजैग में एक्सीडेंट कैसे हो सकता है? और वनीला कहाँ है? मैं अभी आया।
हाँ सर।
सर, इमरजेंसी वार्ड कहाँ है?
सीधे जाके राइट लीजिए।
Thank you.
हाँ बोलिए।
अब इमरजेंसी वार्ड कहाँ है?
पता नहीं साहब। चलो चल।
Thanks दादा।
सर, मुझे इमरजेंसी वार्ड जाना था।
आप यहां से राइट जाइए।
वैसे कल रात को भीमली रोड पर एक्सीडेंट हुआ था ना?
उसे जानते हैं क्या?
जी हाँ।
आइए। ये कल रात 2 बजे गुजर गया है। आप पुलिस स्टेशन जाकर लेटर ले आइए और बॉडी ले जाइए।
वो मेरी बेटी को मार डालेंगे बेटा।
वेनिला के पिता की मौत हो गई। अब मेरे सिवाय उसका इस दुनिया में कोई नहीं। मुझे उन गुंडों से उसे हर हाल में बचाना होगा, किसी भी कीमत पर।
अब सर, सीआई साहब से मिलना था।
साहब थोड़े बिजी है, वेट करो।
सर, एक लड़की की जिंदगी का सवाल है, प्लीज मिलने दीजिए।
एक बार बोला ना साहब बिजी है, चलो निकलो।
मिस्टर प्रसाद, मीडिया वाले को भी अलाउ नहीं कर रहे हैं।
हाँ,
ये सर मीडिया से है, पहले ही क्यों नहीं बताया?
आपने इनको बताया नहीं कि आप मीडिया से हैं? मेरे साथ आइए। सुन भाई, जहाँ कोई नहीं जा सकता ना, वहाँ मीडिया वाले जा सकते हैं। लेफ्ट में सीआई का रूम है, वहाँ जाके उनसे मिल ले।
Thanks a lot.
Welcome.
हाँ बोलो। वो बीच के पास वाली जमीन?
सर।
हाँ, मेरा कट 5%? नहीं, डीलिंग की गारंटी दे रहा हूं, 10% चाहिए। रखता हूं। आर के बीच के ऑपोजिट का प्लॉट है, ऐसी अपॉर्चुनिटी कौन छोड़ेगा। वैसे तुम कौन हो?
सर, मेरा नाम कल्याण है।
हाँ तो?
वो भीमली बीच रोड के पास।
वहां तुम्हारा प्लॉट है क्या?
वो बात नहीं है, वहां एक एक्सीडेंट हुआ था।
मरने वाले की जमीन थी?
कोई जमीन नहीं है, बात तो सुनिए। एक्सीडेंट नहीं था, मर्डर हुआ है। इसके पीछे खतरनाक गिरोह का हाथ है। मरने वाले की बेटी को किडनैप किया है। देखिए, आप ये केस इन्वेस्टिगेट करके उन्हें पकड़ लीजिए सर।
<laughs> तुझसे एक बात कहूं?
सर,
मुझे इन्वेस्टिगेशन से ज्यादा इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट है। ऐसे टुच्चे केस तो कई सारे आते हैं, मैं उनके लिए नहीं बैठा हूं। कोई काम की बात हो तो बताना।
सर इन्वेस्टिगेट कीजिए सर। सुनिए सर, सच सामने आ जाएगा।
तेरे पास कोई विटनेस है क्या?
नहीं सर।
तो मेरा टाइम मत वेस्ट कर। कोई लैंड डिस्प्यूट हो तो बताना, मैटर सेटल कर दूंगा।
अरे सर, उस लड़की की जान को।
चल निकल, तेरे को अलग से बोलो क्या?
सर, चाय या कॉफी?
हाँ, अब चाय देना।
ठीक है sir।
Ladies and gentlemen, he's back once again, this time as Sardar, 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 Sardar. So all the bad guys, Khabardar.
Sir, sir, मेरे घोड़े को छोड़ दीजिए सर। सर, घोड़े को छोड़ दीजिए ना सर।
नो पार्किंग में गाड़ी खड़ी करना मना है। तू अंधा है या अनपढ़?
लेकिन ये गाड़ी कहाँ है सर?
ओहो, एक बात बता, डाकू किस पर बैठकर लूटने जाते थे?
घोड़े पे जाते थे सर, लेकिन ये तब की बात है।
अच्छा, दूल्हा अपनी शादी में किस पर बैठकर शहीद होने के लिए जाता है?
घोड़े पे ही सर।
तो फिर हुआ ना ये एक वाहन। चल 200 की पर्ची काट।
साहब, गरीब के पास इतना पैसा कहाँ है?
अबे सीआई साहब के बच्चे से एक राउंड लगाने के 200 रुपए तूने लिए थे या नहीं?
सर, मुझसे गलती से मिस्टेक हो गई थी सर।
अगली बार होशियारी दिखाएगा तो इस घोड़े और तुझ गधे पे ड्रिंक एंड ड्राइव का केस ठोक के बंद कर दूंगा। ले जा इसे।
हाँ ठीक है सर।
Bloody fool.
ए चौका, सीआई साहब पूछ रहे थे तुम्हारे बारे में।
उसको दूसरा काम क्या है, तू जा। क्या यार, जब तक ये सीआई मरेगा नहीं मेरी माँ कोमा से उठेगी नहीं। एक चाय पिला रे।
ये लीजिए। सीआई प्रभाकर और आपकी माँ के बीच भला क्या कनेक्शन है सर?
बहुत बड़ा क्रॉस कनेक्शन है। दरअसल मैं एक इंस्पेक्टर बन जाऊं ये मेरी माँ का सपना था, लेकिन उस चक्कर में कांस्टेबल बन के रह गया। अब माँ को बता के दुखी नहीं करना चाहता था तो उससे झूठ बोला कि मैं इंस्पेक्टर बन गया, लेकिन सच्चाई ज्यादा दिन नहीं छुपती। ये सुनकर उसका दिल टूट गया। तो उस दिन से जो उसने खटिया पकड़ी सीधे कोमा में चली गई। अब वो कोमा से तभी उठेगी जब मैं एसआई बन जाऊंगा। माँ के सिटी स्कैन और मेडिकल रिपोर्ट दोनों में यही लिखा है। बस एक केस चाहिए, एक धांसू केस सॉल्व और मेरा प्रमोशन पक्का। लेकिन वो खड़ूस इंस्पेक्टर मुझे इस जन्म में तो किसी दमदार केस को छूने तक नहीं देगा। शैतान को याद करो, शैतान हाजिर हो जाता है। Sir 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 sir,
मेरी बीवी ने तुझे घर पे बुलाया है।
सर मेरा कैरेक्टर ढीला नहीं है सर।
इडियट, मैडम का टेस्ट खराब नहीं है, नौकरानी छुट्टी पे।
यानी कोई केस नहीं है तो फिर मैं क्यों जाऊं?
It is an order.
Okay sir, it's my duty, अभी जाता हूं। ए ये सीआई के अकाउंट में लिख ले।
जी,
सर।
यस।
मेरा नाम कल्याण है, मैं हैदराबाद से आया हूं।
हाँ तो नाम बताने के लिए हैदराबाद से वाइजाग आया है। <laughs> हैदराबादी बिरयानी के साइड इफेक्ट्स हैं। चल अब इतनी दूर आ ही गया है तो एक दो कप चाय पी के जा।
आपसे एक काम था, जरूरी केस डिस्कस करना है।
हाँ? Listen dear, I am very busy. मुझे साहब के ऑर्डर फॉलो करने हैं। मैडम मेरा वेट कर रही हैं, मैं जाता हूँ।
अरे सर,
गुड मॉर्निंग मैडम, आपने मुझे बुलाया?
नहा के आए हो ना?
नाश्ता भी करके आया हूँ मैडम, कुछ काम था?
ठीक है, तू जल्दी ऊपर जा।
ऊपर इमरजेंसी है मैडम।
बड़ी वाली।
ओके।
ए चौका, अगर कौवे ने एक भी पापड़ पे मुंह मारा ना तो तू कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा।
इसीलिए मैडम को गन चाहिए थी। इन कौवों ने तो मेरे बारूद को नम कर दिया। ए, जा यहां से। ठीक है। अरे बच गया। चल भाग तेरी। डर गया ना? पुलिस के सामने अच्छे अच्छों की निकलती। तेरा एनकाउंटर कर दूंगा। कौन सा यहां प्रमोशन मिलने वाला है कौवे उड़ाकर, क्या जिंदगी है। नन्ना मुन्ना राही हूं देश का सी। छी, ये कौवे चड्डी क्यों नहीं पहनते?
ये लीजिए सर।
छी।
इतनी महंगी वर्दी और काम 2 टके का। छे, आप पुलिस वाले हैं सर।
हाँ, याद दिलाने के लिए thanks.
अब I am Kalyan sir.
I am Choka, Choka Rao. Kalyan भव।
Sir, अगर आप इस केस को अपने दम पे सॉल्व कर लें तो प्रमोशन मिलेगा।
हाँ, और प्रमोशन हुआ तो मेरी बीमार माँ खटिया छोड़ देगी।
हाँ
एक सॉलिड केस का इंतजार है, तुम्हारे पास है?
बिल्कुल है। भीमली रोड पर एक बूढ़े का एक्सीडेंट हुआ था।
अरे वो बूढ़ा तो मर गया और किसी ने बॉडी क्लेम भी नहीं की उसकी। होगा कोई लावारिस। इसमें केस क्या है?
वो एक्सीडेंट नहीं था सर, मर्डर था।
तो
एक गैंग ने उसे मारा है।
अलकायदा?
नो, नहीं सर।
वो पाकिस्तानी टेररिस्ट होंगे।
क्या आदमी है।
और वो जो बूढ़ा मरा वो जरूर कोई ना कोई साइंटिस्ट होगा। उसने न्यूक्लियर बॉम्ब का नया फॉर्मूला बनाया होगा और इंग्लैंड प्रेसिडेंट डोनाल्ड डक उसे किडनैप करना चाहता है और सीरियन प्रेसिडेंट उसे मारना चाहता है। यही बात है।
सर मेरी बात तो सुनिए। आप ये केस सॉल्व कर सकते हैं और फिर केस सॉल्व होते ही प्रमोशन मिल जाएगा।
वो कोई भी टेररिस्ट हो, मैं उसे पकड़ के ही रहूंगा। फिर तो मेरा प्रमोशन पक्का है। प्रमोशन मिलते मां खटिया छोड़ देगी। <laughs> वैसे तुम कौन हो?
अब मैं वो मीडिया।
मीडिया वाले हो?
ए चोखा, तू मीडिया को इंटरव्यू दे रहा है?
अबे जाना बुढ़े, अपना काम कर, पागल कहीं का। जल कुकड़ा। तुम मीडिया से हो?
Yes sir.
<laughs> अगर मैंने केस सॉल्व की तो फ्रंट पेज पे फोटो छपेगी ना?
केस सॉल्व किया तो अखबार ही क्यों, टीवी पर आ जाएंगे।
यस, ब्यूटी पार्लर भी जाऊंगा।
पागल।
तुम्हें एक बात बताऊं क्या?
क्या सर?
हो सकता है आलिया भट्ट मेरी न्यूज़ देख ले।
सर तो अब चले?
लगता है मेरी कॉमेडी तुम्हें समझ में नहीं आई। खैर छोड़ो, let's start operation Alia.
Ready sir.
Come on.
Anu, ये तो क्या कर रही है?
What? ऐसा क्या हो गया है?
तेरी एंगेजमेंट टूट गई और तू एंजॉय कर रही है।
एंगेजमेंट टूट गई तो मेरी लाइफ खत्म हो गई। So what? उस कल्याण के जाने से क्या फर्क पड़ता है? ये मेरी लाइफ है। Come on guys, let's chill.
Okay soon.
We will rock you. Hey dad, hi माँ। सच्ची सच्ची बताओ, मेरी शादी करवाना चाहते हैं या नहीं? कोई अच्छा लड़का ढूंढो ना। Find me a nice guy, okay? Real nice guy. We will, we will rock you.
सारे पन्नों पर मरने वालों के डिटेल्स है, लेकिन मारने वाले का जिक्र तक नहीं है। तो बताओ कहां से शुरू करें?
मरने वाला इस शहर का नहीं है।
तुम्हें कैसे पता?
अब वो यहां का होता तो कोई अब तक बॉडी लेने जरूर आ गया होता।
सही पकड़ा।
लेकिन कोई आया नहीं है सर।
बिल्कुल नहीं।
परफेक्ट सर, यानी वो किसी होटल या लॉज में रुका होगा।
खाना ढाबे पे खाया होगा।
उन जगहों पर ढूंढेंगे तो कोई क्लू जरूर मिलेगा। क्या हुआ सर?
मेरे माइंड में भी सेम टू सेम बात आई। हम कितना सेम सोचते हैं। <laughs> चलो गाड़ी चलाओ। लाइसेंस नहीं है क्या?
ड्राइविंग नहीं आती।
मतलब आज तक गाड़ी नहीं चलाई?
सिर्फ एक बार चलाई थी। बैक सीट पर एक आदमी बैठा था।
तो उसका क्या हुआ?
भगवान को प्यारा हो गया।
लाचा पीला, तू बैक सीट पे बैठना, कुछ नहीं आता तुझे, बहुत कुछ सीखना है। चल। ये फोटो वाला आदमी इस लॉज में रुका था क्या? उस टाइम सर पे पट्टी नहीं थी?
नहीं साहब।
थोड़ा गौर से देखो।
नहीं आया था साहब।
चलो कहीं और चलते हैं। इसे कभी देखा है?
नहीं देखा साहब।
No sir.
Sure हो?
एक बार चेहरा देख लूं, 17 साल तक नहीं भूलता।
17 साल? 18 में भूल जाता है क्या?
रूम 220 की चाबी देना।
220 की चाबी आपको क्यों दूं?
ये कल रात से यहीं पर रुका है, इसका चेहरा तुझे याद नहीं है और 17 साल तक चेहरा याद रखेगा तू? फेंकू चंद कहीं का।
एक्सक्यूज मी मैम, आपने इसे कभी होटल में देखा है?
नहीं सर, नहीं देखा है।
श्योर है मैडम?
जी सर।
ये आदमी इस लॉज में रुका था क्या? फोटो ध्यान से देखना।
यहां तो नहीं ठहरा था सर।
चलो।
सर, ये झूठ बोल रहा है।
ये आदमी इस लॉज में रुका था क्या? फोटो ध्यान से देखना।
यहां तो नहीं ठहरा था सर।
ए गंजे, सच बोलेगा या पुलिस स्टेशन की हवा खिलाऊं? जल्दी बोल।
सर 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 बताता हूँ सर, ये आदमी यहां पर ठहरा था।
क्या उसके साथ कोई और भी था?
उसके साथ दो और लड़के थे सर। एक शाम तीनों साथ निकले और पूरी रात नहीं लौटे। दूसरी सुबह सिर्फ दो लड़के लौटे और जल्दबाजी में रूम खाली करके चले गए। उस बूढ़े की मौत की खबर मैंने दूसरे दिन न्यूज़ में देखी। पुलिस से झूठ बोलने के लिए मुझे मेरे मालिक ने ही कहा था।
उनके डिटेल्स रजिस्टर में होंगे ना?
मैं यही पूछने वाला था, बता।
ये देखिए सर।
सर, इसका एक फोटो लीजिए।
हाँ।
सिरी कॉल। सॉरी, नंबर बोलिए ना।
7993324999 कॉल।
This number is temporarily out of service.
ये नंबर।
हेलो डॉक्टर, आपसे सवाल करना था। एक बात बताइए, माँ तो कोमा से निकलने वाली है नहीं, मुझे कोमा में भेजने का कोई इंजेक्शन है क्या आपके पास? Hello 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 hello. लगता है डॉक्टर ही कोमा में चला गया। फ्री इनकमिंग कॉल्स के पूरे मजे लेते हो। अच्छा है,
क्या कहा आपने?
आउटगोइंग से ज्यादा इनकमिंग कॉल्स होते हैं तुम्हारे।
कॉल के रिकॉर्ड्स चाहिए।
मेरे
नहीं चुका जी, हमें लॉज से नंबर मिला था ना।
जनगण मन।
क्या?
जनगण मन जगदीश। आजाद हिंद फौज में भर्ती होना चाहता था, पर बेचारा 50 साल लेट पैदा हुआ। फिर मोबाइल का काम सीखा, टेक्नोलॉजी पे अपनी पकड़ बनाई और आज हैकिंग का किंग है।
बेफिक्र हो जाओ, बीवी कहाँ है, किसके साथ है, उसका लोकेशन घर पे है या मार्केट में है या किसी होटल के रूम में, उसका नंबर ट्रेस करके सब कुछ बताऊंगा। नेक्स्ट।
वंदे मातरम।
वंदे मातरम। कौन है बे?
जगदीश,
अरे चोखा सर, बस 2 मिनट।
खास दोस्त है।
हाँ जी बहन जी बोलिए।
मारा पति ऑफिस ट्रिप के नाम से घड़ी घड़ी घर से कट ले, वैसे मुझे उन पर डाउट सो लगे हैं। उनकी लोकेशन बता दो भाया।
घर में बिग बॉस की फील दोगी तो वो चांदनी बार की फील के लिए कहीं तो जाएगा। लाओ बेचारे का नंबर दो। हाँ? दीदी, श्री कन्या लॉज में वो किसी कन्या के साथ ठहरे हैं।
हाँ? हनीमून स्वीट में?
सही पकड़े हैं। मेरा कोयता चाहिए तो बोलना।
जुत्ती काफी से।
जाओ दीदी, यलगार हो, किला फतेह हो, और उसे मीटू के चार्ज में अंदर करवा देना।
वंदे मातरम।
वंदे मातरम। चोखा सर एक मिनट, तुम आओ। नहीं भाई तुम जाओ, अपनी बहनों को साथ लेके जाओ।
चलो चलो निकलो।
आ जाइए चोखा सर, कैसे हैं आप?
वंदे मातरम।
ये चौड़ी छाती वाला शूरवीर कौन है?
ये मेरा दोस्त है, क्राइम रिपोर्टर कल्याण।
वंदे मातरम।
वंदे मातरम।
एक हेल्प चाहिए थी।
किसके लिए?
वतन के लिए।
क्या हुआ मेरे वतन को?
डोनाल्ड डक और किम कॉन्ग के झगड़े में एक इंडियन साइंटिस्ट की मौत हो गई है, तो पड़ोसी मुल्क उसका फायदा उठाएगा। वंदे मातरम।
वंदे मातरम। दूध मांगोगे खीर देंगे, आतंक फैलाओगे तो चीर देंगे। मुझे ललकारो मत, ये धरती मेरी माँ है और मैं इसका सिंघम जगदीश सिकरे।
हमारे पास वक्त नहीं है
पर मेरे पास डायलॉग बहुत है।
चोखा जी आराम से, मुझे वो नंबर दीजिए।
देश के लिए। समझ गया ब्रो।
जगदीश भाई, इस नंबर के कॉल डिटेल्स चाहिए।
हाँ? 2 मिनट में इसकी जन्म कुंडली निकाल दूंगा मैं। अरे ये क्या, एक ही नंबर से इतने ज्यादा कॉल्स? इस एक नंबर पे तकरीबन रोज बात होती थी। हो ना हो ये नंबर किसी देशद्रोही का ही है।
मामला सीरियस है।
हमें वो नंबर मिलेगा?
बिल्कुल। वंदे मातरम।
वंदे मातरम।
मेरा भारत महान।
कल भारत बंद।
दांडी मार्च।
चोखा जी, चोखा जी, अबे चोखा, चोखा सर, अब चले।
चलो दिल्ली।
Thanks. Siri call, जल्दी नंबर बोलिए ना।
9100666300 call.
This number is temporarily out of service.
हाँ? My dear माँ, कब छूटेगा तुम्हारा ये कोमा? अब कौन है? सर, साहब की वाइफ का फोन है, मुझे जाना होगा। अरे साहब की बीबी ने तो जीना हराम किया है।
अरे संभल के।
तेरी तो मुझे मरने से बचा लिया सर।
चोका जी, गाड़ी की डिटेल्स निकालनी होंगी।
सिर्फ डिटेल से क्यों, उसे हिट एंड रन केस में अरेस्ट भी करूंगा। चलो।
अरे इस गाड़ी की नहीं, वो जिसने बुजुर्ग को टक्कर मारी उसकी।
तो फिर वो क्यों?
क्राइम सीन को इन्वेस्टिगेट करने पर पता चला गाड़ी क्रैश हुई और वहां विंडशील्ड के टूटे हुए हिस्से थे। सो ये रहा एक्सीडेंट का लोकेशन। यहां से तकरीबन 6 किलोमीटर दूरी पर भीमली चेक पोस्ट है और दूसरी तरफ 8 किलोमीटर दूर गाजुवा का चेक पोस्ट। यह हिट एंड रन का केस है, मतलब वो लोग चेक पोस्ट क्रॉस करने की गलती नहीं करेंगे, यानी 100% वो लोग शहर लौट गए होंगे। और पुलिस के डर से नई विंडशील्ड लगवाने वो लोग ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर तो जाएंगे नहीं। तो हमने जो रेडियस मार्क किया है उसी के अंदर कार रिपेयर करने के लिए वो लोकल गराज गए होंगे।
<laughs> मैं भी यही सोच रहा था।
इस महीने के 7 तारीख तक कोई गाड़ी की फ्रंट विंडशील्ड चेंज करवाने आया था? हमें 5 गाड़ियों में से सिर्फ एक ही गाड़ी का नंबर मिला है।
छोटा सा एक्सीडेंट था सर, इंश्योरेंस क्लेम किया है, एफआईआर की कॉपी भी है, आपको नंबर बताऊं?
जरूरत नहीं है, बाद में बताता हूं।
बाकी ओनर्स के एड्रेस निकालते हैं, जरूर उन्हीं में से कोई एक होगा। चोका सर इतना खुश क्यों हो रहे हैं?
कुत्ते सी तेज नाक है मेरी, सूंघ कर पता का पता लगा लूंगा। मैं आ रहा हूं मुजरिम।
चोका जी वो आ गए।
थोबड़े से तो छोटे डॉन का भाई लगता है, जरूर ये कोई टेररिस्ट होगा।
हाँ जी बोलिए,
बोलना तो है, लेकिन तुझे अपने गैंग के डिटेल्स बता।
क्या सुनना है?
टेरेस पर कितने शूटर्स बिठा के रखे हैं? डोनाल्ड से बात करते हो?
सर,
किम कॉन्ग को ट्वीट करते हो? Come on speak up.
दिन में चढ़ा के आए हो।
अच्छा, कार से साइंटिस्ट को टक्कर मार के भाग गया, कार में नई विंडशील्ड लगवाई है, लगता हूं उतना बेवकूफ हूं नहीं।
sir,
साइंटिस्ट को मैंने टक्कर मारी।
अबे साइंटिस्ट नहीं तो क्या चपरासी?
चोका sir, Choka sir, cool down.
चोका correct, Okay.
आपके कार की विंडशील्ड टूटी कैसे?
<laughs> सांप सूंघ गया।
नारियल के झाड़ के नीचे कार पार्क थी, नारियल गिरा, कांच टूट गया। वो देख सामने नारियल लगा हुआ है।
नारियल गिरा? पागल समझता है क्या? नारियल में कभी गिरता? फिर मिलेंगे सर।
भगवान ना करे।
कुछ बदमाशों ने आकर बॉटल फेंक कर मारी, उससे कांच टूट गया। मैंने लोकल पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट भी की।
Thank you sir.
Thank you
sir. मैंने तो FIR भी दर्ज कराई है।
फ्रेम करवा लो, यही आखिरी पता है।
चोका जी।
सेम नंबर है।
यस, कौन है वहां?
वर्दी देख के भी पता नहीं चलता कि मैं सीनियर ऑफिसर हूं। मेरी मां की तरह कोमा में है क्या?
ये देख नहीं सकता चोका जी।
सॉरी, टेक my सहानुभूति। अब क्या करें?
I am sorry, आपकी तारीफ?
मेरा नाम चोक्का राव है, मैं सीनियर कांस्टेबल हूँ। हमें कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है, हम अंदर आ सकते हैं क्या?
श्योर, आइए।
हाँ, थोड़ा देख के, पीछे सोफा है। तुम क्या मिट्टी के पुतले बनाते हो? मेरे गणपति का ऑर्डर लोगे क्या?
इसे क्ले आर्ट कहते हैं सर।
तो आर्ट और क्राफ्ट के टीचर हो?
आपने अपनी कार की विंडशील्ड अभी अभी चेंज करवाई?
हाँ, कराई थी।
क्या हुआ था?
शीशा कैसे टूटा?
मेरे ड्राइवर को पीने की लत है, कई दफा समझाया लेकिन वो सुधरने का नाम ही नहीं लेता। अभी पिछले ही हफ्ते वो दारू पीकर गाड़ी चला रहा था और कार एक पोल से टकरा गई और विंडशील्ड टूट गई।
आप ड्राइवर को बुलाएंगे प्लीज?
अपने ड्राइवर को बुला के लाओ।
उस एक्सीडेंट के बाद उसे जॉब से निकाल दिया। वैसे आप ये सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं?
एक बड़े अटैक को रोकना है।
अरे चोका।
ओके, हम एक hit and run case investigate कर रहे हैं, उसी की इंक्वायरी है।
ओह ठीक है।
कुछ छुपा रहे हो हमसे?
बिल्कुल नहीं सर।
यहाँ आने का कोई फायदा नहीं हुआ, चलो।
वो ड्राइवर का नंबर देंगे?
वो उसे काम से निकालने के बाद नंबर डिलीट कर दिया।
अच्छा किया, कम से कम फोन तो नहीं बदला।
Okay, thank you.
You welcome.
Time waste हो गया, सारे सुराग स्वाहा हो गए, केस खत्म, दुकान बंद। साहब के साहबजादे को घोड़े की सवारी करवानी है, छत पर मैडम के कपड़े भी सुखाने हैं, जिंदगी भर यही काम करना पड़ेगा। जिंदगी तो ये कहाँ गया?
मेरे इमोशंस की कुछ पड़ी ही नहीं है क्या?
ड्राइवर सिम्हा का एड्रेस और फोन नंबर।
अब ये सिम्हा कौन है?
वामसी का ड्राइवर।
सर मैं ही ड्राइवर सिम्हा हूँ।
चल पुलिस स्टेशन।
क्यों साहब?
पिछले हफ्ते दारू पी के भीमली रोड पर एक बुढ़े को ठोक दिया था, याद है? तूने क्या सोचा कार रिपेयर करके पुलिस को चकमा दे देगा? वामसी ने तेरी सारी पोल खोल दी है। चल।
साहब आप ये क्या बात कर रहे हैं? मैंने तो 2 महीने पहले ही वमसी सेठ का काम छोड़ दिया और मैं दारू पीता तक नहीं।
तो फिर वो एक्सीडेंट किसने किया?
साफ साफ बोल।
साहब वमसी सेठ के साथ एक मैडम थी जिनको मैंने कई बार देखा है, शायद वो चला रही होंगी।
कौन है वो मैडम? उसे जानता है?
नहीं जानता साहब।
पक्का आलिया ही होगी।
तेरे पास वमसी का नंबर है?
है साहब।
जरा देना।
98490
12396।
इसमें भी एक ही नंबर है। वमसी के नंबर से इस एक नंबर पर कई बार इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स हुए हैं।
जरा मुझे वो नंबर बताना।
9100 666300
9100 666300 300
666300 कॉल।
चुका सर।
बोलो।
ये तो वही नंबर है जो मरने वाले बूढ़े के कॉल लॉग से मिला था।
हाँ, तो क्या?
मतलब वंशी उस बूढ़े और इस नंबर के बीच जरूर कोई गहरा कनेक्शन है।
बेटा अनु।
जी आंटी।
तुम काम से वाइजैग गई हो, तुम्हारी माँ ने बताया।
हाँ आंटी, मैंने TV5 join कर लिया। कहिए ना।
कल्याण एक हफ्ते से वाइजैग में है और मेरा फोन तक नहीं उठा रहा वो।
मैं उसे कब का भुला चुकी हूँ आंटी। मुझे उसके बारे में कोई बात नहीं करनी, प्लीज। बाय।
कौन है?
सेठ मैं हूँ, आपका ड्राइवर सिम्हा।
अच्छा सिम्हा तुम हो, बोलो।
सेठ आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था क्या?
नहीं तो क्यों?
पुलिस मेरे घर पूछताछ करने आई थी और इल्जाम लगा रही थी कि दारू पीकर मैंने ही वो एक्सीडेंट किया है।
और तुमने उनसे क्या कहा?
मैंने कहा एक्सीडेंट शायद आपकी मैडम से हुआ होगा।
हे, पागल हो गया क्या? तुमने ये बात क्यों बताई?
क्योंकि तुमने ये बात हमसे छुपाई।
कौन?
अरे चेहरा पैच। हम वही पुलिस वाले हैं जो कल आए थे।
आप लोग फिर से क्यों आए हैं?
तुमने ड्राइवर के बारे में झूठ क्यों बोला?
तुम जुर्म करके छुपाने की फिराक में हो क्या? पुलिस की आंखों में धूल झोंक रहे हो?
क्या कह रहे हैं सर, एक अंधा ड्राइव कर सकता है क्या?
ओहो, गर्लफ्रेंड तो कर सकती है। वंशी, ए वंशी मेरी बात सुनो।
ए,
वंशी,
अबे तू सीआईडी देखता नहीं है क्या? बंद दरवाजा तोड़ना पुलिस को आता।
चोका सर प्लीज, वंशी हमें बात करनी है, दरवाजा खोलो।
क्यों बे, भागने की कोशिश कर रहा है?
वंशी जरा रुको।
गॉगल लगा के कहाँ जा रहा है?
Police station.
हाँ? पुलिस स्टेशन क्यों? हेलो, तू भूल गया क्या मैं भी तो पुलिस वाला हूँ?
आपसे कोई बात नहीं करनी मुझे, जो बात करनी है सीधे सीआई प्रभाकर से करूंगा।
अरे मर गया भाई, अगर उस कनखजूरे को पता चल गया ना तो मुझे सस्पेंड कर देगा।
ऑटो।
मैं इसके साथ जाता हूँ, तू गाड़ी लेके आ।
अरे लेकिन मुझे तो ड्राइविंग नहीं आती।
तो लद जा मुझ पे, विक्रम वेताल खेलेंगे। अरे लग गई, बाइक पकड़नी तो आती है ना। अरे उसको रोकना होगा। अरे
प्रभाकर सर हैं क्या? ये उनका ही कैबिन है ना?
तुम कौन?
मुझे सीआई प्रभाकर से मिलना था, कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी थी।
मैं ही प्रभाकर हूं, बोलो।
आप नहीं सर, मुझे सर्कल इंस्पेक्टर प्रभाकर से बात करनी है, बुला दीजिए ना।
कहा ना मैं ही सीआई प्रभाकर हूं।
ये सीआई प्रभाकर की आवाज नहीं है, उनसे मैं बात कर चुका हूं। प्लीज आप जाकर उन्हें बुला दीजिए।
आंख के साथ दिमाग भी नहीं है क्या? मेरे कैबिन में मेरे सामने मुझसे बदतमीजी कर रहा है। ए चौका, इसको दफा कर यहां से,
हाँ सर।
पर मैंने गलत क्या कह दिया
लेके जा।
ए भाई बाहर चल।
ये कह रहा है कि मैं सीआई नहीं हूं।
हो ना सर?
ए तू
सॉरी सर। अबे तू
सर? कोई
चल निकल।
बाहर चल, चल तुझे सर का आधार दिखाता हूँ, उसमें भी सीआई लिखा है।
गलतफहमी हुई है, मैं सीआई प्रभाकर को जानता हूं सर।
चल, अरे चल चलना है।
सर मैं सच कह रहा हूं, मेरी बात तो सुनिए सर।
अरे बोला ना, अंदर जो सर बैठे थे वो सीआई प्रभाकर सर ही थे।
यहां कुछ तो गड़बड़ है, there is something wrong.
What's wrong? आखिर बात क्या है?
वो सीआई प्रभाकर नहीं है, सीआई प्रभाकर नहीं है, सीआई प्रभाकर नहीं है।
वंशी, मैं जानता हूं तुम मुसीबत में फंस गए हो। तुम्हारी कार कोई और चला रहा था और उससे एक एक्सीडेंट हो गया है। दोस्त की मदद करना गलत नहीं होता, लेकिन किसी की जान गई है। घबराओ मत वंशी, देखो ये कोई ऑफिशियल इंक्वायरी नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम नहीं बताओगे तो we won't be able to help you.
उसका नाम ज्योत्सना है, शिकागो से आई थी वो। 2 महीने पहले एक आर्ट एग्जीबिशन में हम पहली बार मिले थे। वो मेरे क्ले आर्ट की फैन बन गई। यूएस में क्ले आर्ट एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज करने का एक प्रपोजल रखा उसने। फिर हमारी दोस्ती बढ़ती गई जो प्यार में बदल गई। इनफैक्ट नेक्स्ट मंथ हम यूएस जाकर शादी करने का प्लान भी बना रहे थे। उसके यूएस जाने के एक दिन पहले हम रात को एक लॉन्ग ड्राइव पर गए। अचानक ज्योत्सना के हाथों एक एक्सीडेंट हो गया। ज्योत्सना, ज्योत्सना क्या हुआ? वो आवाज क्या थी? ज्योत्सना? वो आदमी ऑन the spot मर गया। अगर पुलिस को पता चल जाता तो उसकी पूरी लाइफ खराब हो जाती।
तुम घबराओ नहीं,
मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
खुद को कमरे में बंद करके वो पूरी रात रोती रही। Jyotsna, open the door. इस वक्त कौन होगा?
3 टाउन पुलिस स्टेशन का सीआई प्रभाकर।
प्लीज मेरी बात समझिए। मैंने सीआई प्रभाकर को रिश्वत दी, लेकिन उस रात जो आदमी मुझसे पैसे लेकर गया वो सीआई प्रभाकर नहीं था। ज्योत्सना अमेरिका लौट गई। हमारे फ्यूचर के बारे में कितना कुछ सोचा था, उसे एक रात ने मेरी लाइफ खत्म कर दी।
फिर कभी ज्योत्सना से बात हुई?
उसे कई बार कॉल किया पर उसका नंबर not in service आ रहा है।
Not in service?
बेचारी आज तक सदमे में जी रही होगी।
वंशी के नंबर से इस एक नंबर पर कई बार इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स हुए हैं।
9100666300 call.
Temporarily out of service.
मतलब वंशी उस बूढ़े और इस नंबर के बीच जरूर कोई गहरा कनेक्शन है।
तेरा बाप फोन नहीं उठाता, मैडम का गुस्सा पता है ना?
अच्छा वंशी, 9100666300 ये नंबर ज्योत्सना का है?
उसी का है।
क्या उसके कोई फोटोग्राफ्स हैं या फिर कोई वीडियो है?
हाँ है।
जैकपॉट लग गया, प्रॉब्लम सॉल्व्ड। मैंने कहा था ना कर दूंगा।
लेकिन उसके फोन में है।
ये एक और मुसीबत है।
वंशी, तुम दोनों कभी बाहर गए थे? मतलब किसी रेस्टोरेंट या थिएटर में?
She loves nature, इसलिए लॉन्ग ड्राइव्स पर जाया करते थे।
ओहो, तो ये सोच के जंगल में गए थे कि जंगल में मोर नाचेगा तो कौन देखेगा?
चोका।
हाँ पता है, फैमिली पिक्चर है।
प्लीज याद करने की कोशिश करो वंशी।
अरे हाँ, मेरे बर्थडे पर हम दोनों रेस्टोरेंट गए थे लंच के लिए।
कौन सा रेस्टोरेंट था?
डेट क्या थी?
अप्रैल 14।
टाइम?
लंच टाइम मतलब 12 से 2 बजे के बीच होगा।
ओके।
कैम 2 प्ले करो।
Okay. Cam 2।
I think that's Vamsi.
हाँ पक्का?
यस, वंशी है। जूम इन, Choka sir, cam 2, zoom in, forward.
जूम करो। Okay.
या देर, देख।
गर्दन अकड़ी थी क्या? घुमाई नहीं रही है शायद।
दूसरा कैम चेक करो। Come on, come on, damn it.
चेहरा दिखाई नहीं। ये वेटर को मार क्यों रहे हैं?
उनके जाने के थोड़ी देर बाद का फुटेज है। क्या प्रॉब्लम थी?
छोटा सा झगड़ा था सर, जाने दीजिए।
मैंने प्रॉब्लम पूछी है ना।
अरे आप इसमें मत पड़िए सर।
बोलता या तुझे भी पिटना है? सीधे सीधे बता, जल्दी बोल।
सर हमारे पास सतीश नाम का एक वेटर काम करता था और वो रेस्टोरेंट में आने वाली लड़कियों की छुपके से तस्वीरें खींचता था। उस दिन एक कस्टमर ने उसे तस्वीरें खींचते हुए देख लिया और उसे पीट दिया। हमने उसे तभी नौकरी से निकाल दिया।
सतीश का एड्रेस या फोन नंबर है?
है ना सर।
दो मुझे। दीदी रूम नंबर 7 का है?
आगे ही है।
हाँ, हाँ ये रहा।
अब अंकल, सतीश यहीं रहता है ना?
हाँ यही रहता है।
तो ये ताला क्यों लगा है?
ओ दिन भर अपने दोस्तों के साथ यहाँ वहाँ भटकता रहता है।
फोन देना, यही है ना?
हाँ यही है।
अभी कहाँ आवारागर्दी कर रहा होगा?
मुझे क्या मालूम, आवारा है, भटक रहा होगा।
चाय की तलब हो रही है, पिए?
हे
ए बॉल डाल।
थक गए। अरे दो चाय बनाना। कैच!
Sir, ball please.
ए, अब क्या चलने के लिए भी हेलमेट पहनना पड़ेगा?
Sorry sir, please.
Police station में आके सॉरी बोल। बॉल चाहिए।
ए सतीश।
हाँ,
पुलिस वाले तुझे ढूंढते हुए आए थे, यही लोग थे।
हाँ?
सतीश,
क्या हुआ?
अबे अंधे, गाड़ी के नीचे मरेगा क्या?
हमसे भाग क्यों रहा था?
कल्याण?
देख, हमें थोड़ी। सतीश, सतीश रोक! सतीश,
अबे रिक्शा की हाइट जरा कम कर, कूदने को नहीं आ रहा है।
रुक जा सतीश।
भाई, श्रीनू भाई, भाई, सूर्य भाई,
सतीश,
क्या रे, चर्बी आई तेरे को?
आपसे कोई झगड़ा नहीं है, मुझे बस उसका फोन चाहिए। सतीश, फोन दे मुझे।
जा ले ले। ए, अपना फोन दे रे।
फोन चाहिए ना, आके ले ले।
कल्याण मत जाओ प्लीज, ये सारे साउथ के गुंडे लगते हैं, पिट जाओगे।
अबे इसे मार क्यों रहे हो, लेने दो।
चल फोन दे, फोन दे।
चौका से पंगा मत लेना कभी, वर्दी के नीचे मसल नहीं दिखते हैं। शर्ट उतार के दिखाऊं क्या? चलो भागो यहां से। आगे से मेरे एरिया में दिखाई दिए तो पापलेट के साथ फ्राई करके खा जाऊंगा। अबे पासवर्ड तो बता के जा।
पापा।
तेरे बाप की। अच्छा पासवर्ड पापा है। पापा दबाया, अम्मा का फोन आ गया। अप्रैल 14 के फोटोज देखो, कहां कहां के फोटोज लेता है ये। ये तो वंशी है ना, सब हिली हुई है।
ज्योत्सना,
कैसे कैसे उसे लड़कियां पट जाती। हाँ हेलो, ए
अनु,
हेलो 124 चेक। ओए
हाँ? अनु, तुम यहां क्या कर रही हो?
ये अनु कौन है?
वाइजैग आने की वजह ये थी। कांग्रेट्स, आखिर गर्लफ्रेंड ढूंढ निकाली।
गर्लफ्रेंड? ये क्या कह रही हो तुम?
Vanilla, love of your life.
ये वनीला नहीं है, ये ज्योत्सना है।
हाँ वंशी की गर्लफ्रेंड।
हाँ।
अब झूठ बोलना भी सीख गए।
क्या?
यही वेनेला है,
इसका नाम ज्योत्सना है, मैं कह रहा हूं ना अनु।
यही तुम्हारी गर्लफ्रेंड वेनेला है।
यहाँ आइसक्रीम की बात करिए कि लड़की की?
तुम्हें कैसे पता?
वैलेंटाइन के दिन तुमने मेरा कॉल काटा तो मैं तुमसे मिलने रेस्टोरेंट पहुंची। वहीं तुम्हारी गर्लफ्रेंड वेनेला को देखा।
ये क्या नया सस्पेंस है? अरे बताओ ना ये चल क्या रहा है?
हाँ,
टेररिस्ट से बोल के आइसक्रीम तक, प्रमोशन के नाम पर इमोशन से खिलवाड़ किया। इसे रिपोर्टर समझ के अपनी मां को कोमा से निकालने के लिए निस्वार्थ इसकी मदद करता रहा। कैरेक्टर आर्टिस्ट हूं, पर इज्जत अपनी भी है। अब मेरे अंधे होने तक गुड बाय।
एक मिनट प्लीज, आपकी हेल्प कर सकती हूँ?
हाँ तुम भी बैंड बजा लो, चलो बोलो।
मैं TV5 में क्रिएटिव हेड हूँ।
और मैं झारखंड का प्राइम मिनिस्टर हूँ। Nice to meet you.
Sir please
एक ही झूठ से दो बार बेवकूफ नहीं बनूंगा। इसके पास आईडी भी है और आधार से लिंक है।
इस केस में हेल्प कर दीजिए, हम सबकी जिंदगी डिस्टर्ब हो चुकी है। केस सॉल्व हो गया तो मैं प्राइम टाइम पे आपका इंटरव्यू दिखाऊंगी। It's my promise. मुझ पे विश्वास कर सकते हैं।
इंटरव्यू? भरोसा कर सकता हूं ना? धोखा दिया तो भी क्या उखाड़ूंगा, नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या? अच्छा बताइए क्या करना है?
वामसी प्लीज थोड़ा पानी पी लो। तो वेनेला बनके कल्याण से और ज्योत्सना बनके तुमसे मिलने वाली एक ही लड़की है।
वंशी, रो मत। उसने सिर्फ हम दोनों को ही नहीं, कई और लोगों को भी फंसाया होगा। बहुत शातिर खिलाड़ी है।
Call Katyayani.
वो जरूर इस वक्त किसी नए शिकार की तलाश में होगी। वंशी, उसने हम दोनों को ही क्यों फंसाया? एक तो हमारा अंधापन और दूसरा हमारा सोशल स्टेटस अच्छा है, पर कोई और कॉमन फैक्टर जरूर होगा।
क्या हुआ?
एक मूर्ति गिर गई।
ये क्ले आर्ट गिर गया।
संभल के।
या Vamsi, I am so sorry man.
It's okay.
National Entrepreneurs Awards for specially abled. Anu?
National Entrepreneurs Award for specially abled. Last year ये अवार्ड तुम्हें मिला था ना?
हाँ।
ये इंडियन गवर्नमेंट द्वारा दिया जाने वाला नेशनल अवार्ड है। 2014 से ये प्रतिभाशाली दिव्यांग लोगों को दिया जाने लगा। अलग अलग कैटेगरीज में अवार्ड पाने वालों की पूरी लिस्ट है इसमें।
इसमें उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हैं?
हाँ है,
अच्छा, और इनमें से कितने लोग ब्लाइंड हैं?
ये रही लिस्ट।
वंशी और मेरे अलावा इस लिस्ट में 11 और लोग हैं। अगर हम उसी की तरह सोच रहे हैं तो उसका अगला टारगेट 100% इनमें से कोई एक होगा।
क्यों ना इन 11 लोगों को डायरेक्टली कॉल करके हम लड़की को पकड़ लें?
नहीं, अगर उसे जरा सा भी शक हो गया तो वो हमारे हाथ से निकल जाएगी। उसे पता ही नहीं चलना चाहिए कि हम उसकी तलाश कर रहे हैं।
लेकिन ये सब लोग तो अलग अलग शहरों में होंगे, अगर उनको ढूंढने जाएंगे तो हमारे बाल सफेद हो जाएंगे।
इस लिस्ट को लेकर पुलिस के पास या किसी हायर अथॉरिटी के पास जाना चाहिए।
उनसे हम कहेंगे क्या? उसने हमें धोखा दिया है, इस बात का कोई प्रूफ नहीं है, ना उसका नाम है ना पता।
यानी प्रमोशन भूल जाओ।
मेरे पास एक आइडिया है। हर शहर में मेरे रिपोर्टर्स हैं, हम उन्हें ये डिटेल्स भेजेंगे, वो उनकी इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे, वो भी बिना किसी को शक हुए।
Are you sure?
100%।
ठीक है, let's do it. ये लो।
कल्याण, कल्याण दरवाजा खोलो। कल्याण,
क्या हुआ?
ये देखो।
श्रीमहागणपतिं श्रीमहागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं।
उसका नाम सोमशेखर है, विजयवाड़ा का क्लासिकल सिंगर। वेनेला ने कात्यायनी के नाम से उसकी टीम ज्वाइन की है। मेरे स्टाफ ने उसके नए फोन नंबर का भी पता लगा लिया है।
माँ तो कोमा में है, लेकिन इसके चैप्टर को आज ही फुल स्टॉप लगाऊंगा। विजयवाड़ा ही तो है, I will manage.
Thank you चुका सर। अब कोई और धोखा नहीं खाएगा। मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। हम उसका खेल खत्म करके रहेंगे। Let's go.
Sir, वो सिंगर का नंबर और 300 वाला नंबर एक ही जगह पर है।
Thank you Jagdish.
Vande Mataram.
तुम यहीं रुको, मैं उसे बालों से पकड़ के लाता हूँ।
जल्दबाजी करके कोई फायदा नहीं। हमें इस बात का एविडेंस चाहिए कि वो धोखेबाज है।
तो यहां बैठे रहने से एविडेंस खुद चल के आने वाला है क्या?
Anu, Anu, Okay.
Stay online. वो मेरे सामने है।
ओके।
पहले ही बहुत देर हो चुकी है, अभी एक्शन नहीं लिया तो सिचुएशन हाथ से निकल जाएगी। एज ए डॉक्टर बताना मेरा फर्ज था। मैंने कात्यायनी से बहुत पहले कहा था कि आपको सब कुछ बता दे, पर इसने मुझे रोक दिया। लेकिन अब मुझसे रहा नहीं गया। इसके भाई की कंडीशन बहुत क्रिटिकल है। इमीडिएटली किडनी ट्रांसप्लांट करना होगा, वरना उसके जीने के चांसेस बहुत कम है।
फांदेबाज,
ये क्या है कात्यायनी? सुख दुख में साथ निभाने का वादा किया था, है ना?
हाँ।
तुम्हारी प्रॉब्लम्स अब मेरी प्रॉब्लम्स हैं। तुम्हारे भाई को कुछ नहीं होगा।
तू जानता नहीं, यही प्रॉब्लम है।
एक बात कहूँ शेखर, मैंने सोचा था कि मैं तुम्हारी जिंदगी में मधुर संगीत घोल दूंगी, तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती थी।
संगीत नहीं तो क्या जहर तो घोल ही दिया। छी, पुअर एक्टिंग। ये बॉलीवुड के लिए नहीं, भोजपुरी के लिए एकदम सही है।
मैं तुमसे इतने सारे पैसे कैसे ले सकती हूँ?
अरे नहीं कात्यायनी, तुम पैसों की फिक्र बिल्कुल मत करो। मेरे लिए पैसों से ज्यादा इंपॉर्टेंट है तुम्हारे भाई की जिंदगी। डॉक्टर, मैं 25 लाख का इंतजाम कर लूंगा। आप अब जरा भी देर मत कीजिए। आप कल ही ऑपरेशन करने की तैयारी कीजिए।
अरे भाई, टेक्निक सेम टू सेम है, बस बकरा अलग है।
Okay, will meet tomorrow.
Thank you doctor.
Shekhar, तुमसे इस तरह यूं इतने सारे पैसे लेना ठीक नहीं लग रहा है मुझे।
इसलिए तो ठग के ले रही हूँ।
कात्यायनी प्लीज, मेरे पैसे ही नहीं, मैं भी तो तुम्हारा ही हूं ना।
अंधा मजनू।
मत रो प्लीज।
तुम मेरा प्यार ही नहीं हो शेखर, मेरे भगवान हो।
और तू खून चूसने वाली चुड़ैल।
चलें?
ओके शेखर, संभाल कर।
हेलो, कैसी लगी वैनिला की परफॉर्मेंस? वो बाहर आ रहे हैं।
या।
चुड़ैल इतनी खूबसूरत हो तो मैं तो हर रात पीपल की छांव में जाऊं। तुम्हारा बेवकूफ बनना तो लाजमी था। मजनू, वो जा रही है।
गाड़ी स्टार्ट करो। अनु, अनु जल्दी बैठो, चलो। और तेज चलाओ, चला रहा हूं।
उठाया क्यों नहीं?
अरे अबे आंख के अंधे, गाड़ी आगे दे रहे तो ऊपर से जाना। भिखारी।
चलो चलते हैं।
ओके, आप आराम कीजिए।
तुम किसी भी चीज की फिक्र मत करना, कुछ चाहिए तो फोन करना। Okay?
Okay, thank you. Hello.
Hello Honey,
10 minute में गेस्ट हाउस पहुंच रही हूँ, समझा? फोन रखा।
जगदीश को फोन लगाओ।
हाँ करता हूँ।
अरे
आप ध्यान दीजिए।
हेलो जगदीश।
चोखा सर, वंदे मातरम। वो देशद्रोही हाथ आया क्या?
अरे उन्हें छोड़ो, 2 नंबर का पता
एक मिनट।
Hello hello hello.
जब देश को मेरा साथ चाहिए था, मेरा अपना फोन मेरा हाथ छोड़ गया।
The number you are calling is currently switched off.
एक दूंगी ना। तेरी माँ मर रही थी जो इतने फोन कर रहा था, अगर उसे डाउट हो जाता तो।
वो कल्याण तुम्हें ढूंढते यहां तक आ गया।
कौन कल्याण?
अरे वही हैदराबाद का शेफ तुम्हें होटल से फॉलो कर रहा था, मैंने उसे डाइवर्ट कर दिया। मुझे लगता है वो कुछ तो प्लान बनाकर यहां आया है। यहां से जल्दी भागना होगा। हे, पैक करो जल्दी।
ये तुम लोगों की वजह से हुआ है। वो यहां तुम ही दोनों की वजह से आया है। ये सच में तिरुपति का ही है ना?
हाँ, ये वहीं का है।
तुम लोगों को हो क्या गया है अचानक भक्ति?
दरअसल कई दिनों से गांव जाना चाहते थे, इसलिए।
हाँ, अब तक तो हम सब वंशी के पीछे लगे हुए थे।
तो क्या मांगा भगवान से? हाँ
यही कि वो हमेशा तुम्हें सलामत रखे।
अच्छा, और तेरे लिए कुछ नहीं मांगा तूने?
नहीं, इतना ही मेरे लिए बहुत है।
अच्छा, पीछे सीट पर मेरा हैंडबैग रखा है, देना जरा। अंदर एक पेंसिल रखी है, निकाल तो।
हाँ।
क्या रे, आजकल भगवान प्रसाद में गोल्ड चेन देने लगे हैं क्या?
ओ हाँ, ये चेन गर्लफ्रेंड ने गिफ्ट की थी।
आह, गर्लफ्रेंड।
हाँ
सच बोल, बताता है कि नहीं? चल बोल।
हाँ, सब बताता हूँ, बताता हूँ, बताता हूँ।
क्या घटिया जिंदगी है। सिर्फ 10,000 रुपए मांगे थे, उसने वो देने से भी मना कर दिया। कमाई का 90% खुद रख लेती है, और हमें 10% में निपटा देती है, जैसे भीख दे रही हो हमें।
हम कर भी क्या सकते हैं, प्लान उसका और रिस्क भी।
और हमारा क्या? हम रिस्क नहीं उठाते क्या? हम भी तो जेल जा सकते हैं।
आप कहना क्या चाहते हैं?
यही कि हमारा भी अमीर बनने का वक्त आ गया है।
तो बोलो क्या करना होगा?
हैदराबाद वाले अंधे की आंखें ठीक हो चुकी हैं।
क्या?
हाँ, पागलों की तरह यहां वहां ढूंढ रहे उसे। उस वक्त तो हम उसे लूट नहीं पाए थे, लेकिन अब मौका है।
हनी को पता चला तो?
सवाल ही नहीं उठता। एक बहुत बढ़िया प्लान है मेरे पास। बेटा, मेरी बेटी को बचा लो, मेरी बेटी को बचा लो बेटा।
आगे नहीं आना।
तुम लोग सारा पैसा दारू में उड़ा देते हो, इसलिए मैं तुम लोगों को पैसे नहीं देती। और तुम लोगों ने मुझे ही चीट किया। हाँ,
गलती हो गई है नहीं, उस बुढ़े ने हमको बहका दिया।
उसे अब जीने का कोई हक नहीं। कुत्ते की मौत मरेगा अब वो। This is the spot. ये पेड़ हमारा लैंडमार्क है। मैं वामसी को कार में लेकर आऊंगी और जैसे ही पास आऊंगी एक मिस्ड कॉल दूंगी। सड़क पर एक पुतले के साथ रेडी रहना। मैं पुतले को टक्कर मारूंगी और ऐसे डरूंगी जैसे मैंने एक इंसान को मारा हो। तुम बस पुतले को हटाना और खुद वहां पर लेट जाना। इससे वामसी डर जाएगा। हम कार से उतरे उससे पहले सब लोग गायब हो जाना। बाकी का सारा ड्रामा मैं संभाल लूंगी।
क्या सॉलिड प्लान बनाया है।
ज्योत्सना, ज्योत्सना, क्या हुआ? बताओ मुझे, आखिर हुआ क्या? बोलती क्यों नहीं कुछ? Jyotsna, Jyotsna, talk to me.
Vamsi, Vamsi, मैंने किसी को टक्कर मार दी।
क्या हुआ? क्या कह रही हो?
He's dead.
Are you sure?
He's dead, Vamsi. He's dead. अब हम क्या करेंगे वामसी?
ज्योत्सना, तुम घबराओ मत, मैं हूं ना, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
मैंने मार डाला उसे।
सुना तुमने? पहले यहाँ से निकलते हैं, तुम रो मत, हम कुछ ना कुछ सोच लेंगे।
क्या?
चल चल, इसे उठा यहां से। चेन और पर्स निकाल, जल्दी करो, निकलते हैं।
और इसका क्या करें?
अरे पकड़े गए तो मारे जाएंगे, चल।
ज्योत्सना रो मत प्लीज, मैं संभाल लूंगा।
नहीं,
Everything is gonna be okay.
मैंने अपनी जिंदगी खराब कर ली।
ज्योत्सना कुछ नहीं होगा, I can handle this.
अब मुझे कोई नहीं बचा सकता।
Jyotsna, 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 open the door.
Police सब कुछ पता लगा लेगी वामसी, और फिर मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा।
Please don't worry, ऐसा कुछ नहीं होगा।
प्लीज प्लीज सेव मी, कुछ करो वामसी प्लीज।
कौन है वहां?
3 टाउन पुलिस स्टेशन का सीआई प्रभाकर।
पर आप इस वक्त यहाँ कैसे?
तुम्हें क्या लगा हमें पता नहीं चलेगा? सुनसान जगह पे एक बूढ़े आदमी को मार डाला। उस लड़की को बाहर आने को बोलो।
सर उसने ये एक्सीडेंट जानबूझकर नहीं किया। उसकी लाइफ और करियर सब खत्म हो जाएगा। प्लीज मेरी बात समझिए, मैं कुछ भी करने को तैयार हूं सर।
मुझे 30 लाख चाहिए।
30 लाख?
उसकी जिंदगी की सलामती चाहते हो तो जैसा मैं कहता हूं वैसा करो। क्या समझे?
ओके सर, ये लीजिए सर।
Thanks Vamsi. तुम्हारी आर्ट एग्जीबिशन और हमारी वेडिंग दोनों अगले महीने शिकागो में होंगी। मैं अपने पेरेंट्स से बात करके जल्दी फ़ोन करती हूँ तुम्हें। You take care. I love you.
I love you too. तुम्हारे कॉल का इंतजार रहेगा।
अगर इसके पास सबूत होता तो ये पुलिस के साथ आता, इस तरह फॉलो नहीं करता। हमें इससे डर कर भागने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तक हमें शेखर से कैश नहीं मिल जाता तब तक कल्याण को शेखर से दूर रखना होगा। आई बात भेजे मैं।
हाँ, किसका कॉल है?
छुट्टी मनाने होनोलुलु गया था क्या?
सर मैं तो कभी कुल्लू तक नहीं गया।
तो फोन क्यों नहीं किया?
फोन कमोड में गिर गया था, उसे नहलाया धुलाया, फिर छत पे सुखाया, फिर आपको कॉल लगाया।
जगदीश, जगदीश, इस वक्त वो लोग कहाँ हैं?
ऑपरेशन की सारी तैयारियां हो चुकी हैं, तुम हिम्मत रखो, बस सब कुछ ठीक हो जाएगा।
सर वो ठीक आपके पास वाली बिल्डिंग में है।
Thank you.
अच्छे लोगों के साथ अच्छा ही होता है।
मर्द को बेवकूफ बनाना बहुत आसान है।
एक्सक्यूज मी, सब औरतें एक जैसी नहीं होती। एनीवे, नेक्स्ट स्टेप क्या है?
सुबह होने का इंतजार करना है।
चलो।
अनु, अनु, वो आ गई। चौका सर, गाड़ी स्टार्ट कीजिए, जल्दी गाड़ी स्टार्ट कीजिए।
ड्राइवर चलो।
लगता है पूरा बैंक खाली कर दिया। ये क्या, उसने हमें देख लिया, अब क्या करेंगे?
वो जानती है हम उसका पीछा कर रहे हैं, तो पीछा करो।
हाँ करता हूँ।
बेटा साहब, मेरे बेटे को अस्पताल ले चलो साहब, नहीं तो ये मर जाएगा साहब। जल्दी करो साहब, जल्दी।
आप ड्राइव कीजिए।
हॉस्पिटल का रास्ता बताएंगे प्लीज?
आप चलिए, मैं बताता हूँ मैडम।
चोखा सर, हाँ बोलो। आप जगदीश को फोन कीजिए, उससे कहिए नंबर ट्रैक करे।
मैडम बहुत खून बह चुका है, जरा जल्दी चलाइए।
वंदे मातरम चोखा सर।
वो किस तरफ जा रहे हैं?
सर वो ठीक आपकी गाड़ी के आगे हैं।
ओके, हमारे आगे ही है।
मैडम मैडम थोड़ा और जल्दी चलाइए।
सब्र रखो।
सर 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 वो बाएं मुड़ गए, आप लेफ्ट मारिए।
Left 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 की तरफ। अरे कौन है तू?
सीधे जाने दो, चला गाड़ी। अरे लेफ्ट मतलब धोने वाला हाथ, आप सीधा कहां जा रहे हो? चोखा सर, सर।
हॉस्पिटल नहीं जाना है?
शेखर, तुम्हारे मोबाइल में सिग्नल है क्या?
देख लो।
अरे ये लेडी मिस्टर इंडिया कहाँ गायब हो गई?
प्लान ये है कि अकाउंट से पैसे निकालने के बाद तुम कार को डाइवर्ट करके कृष्णा बैरेज की ओर ले जाओगे। मैं ऐसा ड्रामा करूंगी जैसे तुमने कार का रास्ता बदल दिया। तुम मुझे चाकू दिखाओगे और धमकी दोगे, मैं डरने की एक्टिंग करूंगी। तुम पैसे ले जाना और उसके बाद शेखर का चैप्टर खत्म। ड्राइवर, गाड़ी कहाँ ले जा रहे हो?
क्या हुआ कात्यायनी?
पता नहीं, ये ड्राइवर गलत रास्ते पर गाड़ी ले जा रहा है।
ए, ड्राइवर
क्या कर रहे हो?
बैठ, आवाज दीजिए। चुप।
कहाँ ले जा रहे हो?
रुको, फोन मत उठाना।
सर फोन उठाओ ना सर।
अनु, कार घुमाओ। Come on, turn turn turn. Chokha ji, Jagdish को फोन कीजिए। चोखा जी, Chokha sir. Oh God, no! Anu, they stabbed him.
क्या?
अनु, गाड़ी रोको। Stop the car.
Okay, okay.
मैं आपका फोन ले रहा हूँ। अनु, इन्हें हॉस्पिटल ले जाओ।
और तुम कहाँ जा रहे हो?
जो कह रहा हूँ वो करो, ये उसे पकड़ने का आखिरी मौका है।
नहीं नहीं Kalyan, Kalyan,
Anu go. Take care sir.
सर आपका इनकमिंग में भी कटता है क्या?
जगदीश, कल्याण बोल रहा हूं, तुम नंबर ट्रैक कर रहे हो ना?
वो दोनों ही नंबर स्विच ऑफ बता रहे हैं, ट्रैक नहीं कर सकता हूं।
अब मेरा नंबर ट्रैक करो।
आपका नंबर ट्रैक करना है? ओके सर, क्या दिमाग है आपका। वो गाड़ी मिल गई सर। मेरे बाद अगर कोई सच्चा देशभक्त है तो आप हो।
वो लोग इस वक्त कहां हैं? लोकेशन बताओ।
वो कृष्णा पुल के आसपास हैं।
सर, लिफ्ट चाहिए।
हे, तुम हो कौन और ये तुम हमें कहां ले आए?
कहाँ लाए हमें? गाड़ी क्यों रोक दी?
हे, तुम ऐसा नहीं कर सकते।
बताओ। ड्राइवर, रुको।
तुम कर क्या रहे हो हमारे साथ? कोई बचाओ, हेल्प हेल्प।
शेखर, वो पीछे आ रहा है।
हे, क्या कर रहे हो?
वो बैग छीन रहा है।
कात्यायनी, ये क्या कर रहा है तुम्हारे साथ? छोड़ो छोड़ो उसे, मैंने कहा छोड़ दो उसे।
बोला ना बैग दे। चल पीछे।
तुम चाहते क्या हो? जाने दो हमें, पीछे हटो।
शेखर, छोड़ो उसे, छोड़ो, छोड़ो उसे।
छोड़। कात्यायनी, यहाँ से भागो।
शेखर,
ए, बड़ा पत्थर लेकर आ।
क्या बात है, ढूंढ निकाला मुझे।
वेनेला, वेनेला, चोत्सना और अब कात्यायनी। और कितने लोगों को धोखा देगी तू? हाँ? और कितनों से प्यार का नाटक करेगी? और कितने मासूमों को लूटेगी? बस बहुत हो गया, बहुत हो गया। सरेंडर कर दो।
ओके, मैं सरेंडर कर दूंगी और कन्फेस करके मैं जेल जाने को भी तैयार हूँ, लेकिन पहले एक किताब लिखनी है मुझे जिसके आखिरी पन्ने पर तेरी मौत होगी।
नहीं कल्याण, नहीं। मैंने सबको धोखा दिया लेकिन तुम्हें नहीं दिया। जानते हो उसकी वजह क्या थी? क्योंकि मैं तुमसे प्यार करने लगी थी। लड़के बेवकूफ होते हैं ना। लव का नाम सुनते ही शुरू, आगे पीछे सब भूल गए। तेरी कमजोरी ही मेरी ताकत है।
दम है तो मार। सिर्फ प्यार करने वाले प्यार की कीमत जानते हैं। तू तो धोखेबाज है। प्यार करेगी तू।
Guntur जिला की हनी उर्फ कात्यायनी उर्फ वेनेला ने बचपन में अपने सौतेले पिता द्वारा शारीरिक शोषण किए जाने के कारण खुद को एक बहुत लंबे अरसे तक असहाय पाया। प्रतिशोध की आग में वो मर्दों को धोखा देकर उनसे बदला लेने लगी। मानसिक संघर्ष करती हनी ने अदालत के सामने अपने जुर्म कबूल किए हैं। सारे तथ्यों को मद्देनजर रखते हुए धारा 417, 419 के साथ धारा 420 आईपीसी के अंतर्गत हनी को 3 साल की कठोर कारावास की सजा सुनाई जाती है। इसके साथ साथ उसकी मानसिक बीमारी के इलाज के लिए अदालत यह आदेश देती है कि उसके पूरी तरह स्वस्थ होने तक उसे मेंटल रिहैबिलिटेशन सेंटर भेज दिया जाए।
बचपन में जो अन्याय तुम्हारे साथ हुआ वो किसी के साथ नहीं होना चाहिए। तुम अगर यहाँ अच्छा बर्ताव दिखाओगी तो शायद जल्दी छूट सकती हो। हौसला रखो।
Anu, I am sorry. यहां देखो। Thank you for everything that you did for me. मैं तुम्हें नहीं समझ पाया। जानता हूं तुम मुझसे कितना प्यार करती हो, यकीन करो। I love you too.
Okay,
हाँ, okay,
I love you three.
Sorry.
सही में और गलत में, न्याय में और अन्याय में, धर्म में और अधर्म में, टेररिस्ट में और आइसक्रीम में, स्टेट में और रियल एस्टेट में सही चुनना तो मुश्किल होता है, लेकिन मेरा फैसला <laughs> अरे हट, मां के आशीर्वाद से सही निकला।
Thank you.